चलो आज हम बनाते हैं sugar free dates and walnut cake. यहाँ पे मैंने आटा लिया है, उसके बाद यहाँ पे मैंने 100 ग्राम डेट्स लिए है, ये Seedless Dates है। इसको मैंने 100 ग्राम गर्म दूध में एक घंटे के लिए सोक करके रखा था। यहाँ पे मैंने ड्राई इंग्रेडिएंट्स लिया है। यहाँ पे मैंने आटा में ही Baking Powder और Baking Soda छान लिया था। नेक्स्ट मैंने लिया है यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स में डेट्स और वॉलनट रखा है और दो से तीन चम्मच ऑयल। यहाँ पे मैं रेगुलर ऑयल यूज कर रही हूँ। अगर आप कोई अदर ड्राई फ्रूट भी चाहते हैं तो वो भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने फाइव इंच का टिन ले लिया है, उसको अच्छे से ग्रीस करके बेकिंग पेपर भी रख लिया है। चलो अब स्टार्ट करते हैं। डेट्स हमने सोक करके रखा था, उसको अच्छे से मैंने पीस लिया और एक प्यूरे बना लिया। सबसे पहले हम डेट्स का जो प्यूरे था उसको बाउल में ट्रांसफर कर लेंगे। अगर आपको थोड़ी कंसिस्टेंसी कम लगेगी तो आप ऐड कर लेना और मिल्क, या तो आप पानी भी ऐड कर सकते हैं। फिर इसके बाद यहाँ पे मैंने अपना ऑयल भी मिक्स कर लिया इसमें। फर्स्ट टाइम मैं कोई recipe आपके साथ शेयर कर रही हूँ, I hope आपको अच्छी लगे और अगर कोई गलती होगी तो प्लीज़ माफ़ कर देना। डेट्स के प्योरे और ऑयल को अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया पहले। उसके बाद मैं अपने ड्राई इंग्रेडिएंट्स इसमें मिक्स करती जाऊंगी हाफ हाफ करके। मैंने यहाँ पे थ्री पार्ट में उसे मिक्स किया है। तो आपको बैटर भी अपना ज़्यादा पतला नहीं रखना है। ये केक मैं अभी रेगुलर बहुत टाइम से बना रही थी अपने क्लाइंट्स के लिए, तो सोचा चलो आज आपके लिए भी शूट कर लेते हैं। फर्स्ट ट्रिप मैंने उसे डाल के मिक्स कर लिया। फिर यहाँ पे मैं सेकेंड ट्रिप भी डाल रही हूँ अपनी। अगर आपको दूध या पानी की नीड लगेगी तो आप ऐड कर लीजिएगा। मैंने भी यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड किया था अपने बैटर पे और इसको कट एंड फोल्ड मेथड से ही हम अच्छे से मिक्स करेंगे। मैं यहाँ पे विस्क नहीं यूज़ कर रही हूँ, मैं यहाँ पे स्पैचुला ही यूज़ कर रही हूँ। ट्राई करें कि आप भी यही यूज़ करें। लास्ट की कुछ वीडियो के एंगल मेरे से गलत हो गए थे, बट फिर भी मैंने ट्राई किया है कि मैं आपके लिए उसको वीडियो में अच्छे से रोटेट कर लूँ। यहाँ पे बैटर रेडी हो गया था तो थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स इसमें मैंने ऐड कर दिया। फिर इसे अच्छे से मिक्स करके जो हमारा टिन है उसमें मैंने ट्रांसफ़र कर लिया था और अपना अवन भी 180 डिग्री में 10 मिनट्स के लिए प्री हीट करके रख दिया था मैंने। ट्रांसफ़र कर लिया मैंने यहाँ पे एक छोटे से कप केक्स मोल्ड में और अपने टिन के मोल्ड में। अब इसे हम बेक कर देंगे। मैंने यहाँ पे इसे 35 मिनट के लिए बेक किया था। अगर आपको लगेगा तो आप एक्स्ट्रा भी कर सकते हैं। मेरे इसे रहा नहीं जा रहा था तो मैंने थोड़ा सा गर्म में ही इसे आपको दिखा दिया। आप भी अगर कभी ट्राई करेंगे तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अमेज़न से मैंने ये अपना वुडन टर्न टेबल आज ही मंगाया था तो सोचा चलो आपको दिखा देती हूँ आज। ये मैंने किसी की वीडियो में देखा था तो मुझे बहुत अच्छा लगा था। मैंने इसे बहुत सर्च किया इधर उधर तो नहीं मिला, बट अमेज़न में मुझे एक जगह मिल गया था। उसकी रेटिंग तो अच्छी नहीं थी ना, उसमें ज़्यादा कुछ रेटिंग मिली भी थी, बट फिर भी मैंने सोचा कि चलो ट्राई करके देखते हैं। तो क्वालिटी मेरे को बहुत ज़्यादा ही अच्छी लगी। इसमें मैं अपनी केक की फिलिंग फ्रॉस्टिंग तो बहुत कम करती हूँ, बट इसे थोड़ा सा मैंने शूट पर्पज़ के लिए ही लिया था। और ये प्रॉपर वुडन का है, इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। अगर आपको भी टर्न टेबल अच्छा लगेगा तो आप कमेंट बॉक्स में बताना, मैं आपके साथ लिंक शेयर कर दूंगी। I hope आज की recipe भी आपको अच्छी लगी हो और आप ज़रूर ट्राई करेंगे घर पे। वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.